Hi friends, welcome back to the amplifier connection. तो जैसे कि मैंने कम्युनिटी की पोस्ट में डाला था कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ class D amplifier board, जो कि मैंने अमेज़न से मंगाया है, जिसके अंदर dual ic हैं जो कि TPA3116 हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी साउंड क्वालिटी वगैरह चेक करके नहीं दिखाने वाला हूँ, और जो मैं इसकी साउंड टेस्टिंग करूँगा उसकी भी वीडियो आएगी, और साउंड टेस्टिंग करने के बाद आपको बताऊँगा कि क्या-क्या कमियाँ हैं इसके अंदर, या फिर अच्छी क्वालिटी है, लेना है या नहीं लेना है, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको इसके कनेक्शंस थोड़े से बता देता हूँ। और काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी हैवी है। और जो इस पे पोर्ट लगे हैं, ये 3 port हैं, एक दो और एक ये 3। तो ये है हमारा बेस के लिए जो कि subwoofer के लिए है, और 2 हैं ये speakers के लिए, यानी 50 वोट ये है, 50 वोट ये है, और, अ, स-, अ, 100 वोट ये है, यानी कि 100 वोट का है ये, जो कि subwoofer के लिए है, ठीक है। और ये हीट सिंक है, इसके नीचे dual ic है, एक इधर है एक इधर है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे प्रिंट हैं जो इसके, वो मैं आपको दिखाता हूँ। एक आईसी यहाँ है और एक यहाँ है, ठीक है, जो कि इकतीस सोलह TPA3116 है। बेस के लिए इसके अंदर ये आईसी लगी हुई है। पोटेंटियोमीटर भी साथ में ही दिए हैं इन्होंने, कुछ भी कमी नहीं छोड़ी है मेरे हिसाब से तो। और, और भी सामान है इसके साथ, देखो ये नोब वगैरह है सारी इसके साथ हैं, ठीक है। <clears throat> तो अभी बताता हूँ इसकी इनपुट के बारे में। तो जैसे पावर सप्लाई देनी है हमें, तो उसके लिए एडेप्टर भी है, एडेप्टर का कनेक्शन भी है। यहाँ एडेप्टर लगा सकते हैं हम 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक, या फिर बैटरी के कनेक्शंस भी इसके अंदर कर सकते हैं 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक, ठीक है। तो अभी बात करूंगा इनपुट कहाँ देनी है। तो इनपुट के लिए यहाँ पे ऑक्स है, 3.5 एम एम जैक, ठीक है, और या फिर मॉड्यूल के जो हम वायर हैं वो यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। जो बीच वाला वो ग्राउंड रहेगा, ये लेफ्ट ये राइट, ये राइट ये लेफ्ट, ऐसे मतलब होगा ये, ठीक है। और ये मैंने बताई दिए output के लिए हैं, ये subwoofer के लिए, ये स्पीकर के लिए, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ था नहीं इस वीडियो में, तो ये थी टोटली वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, एक बात, मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि भाई हमें हिंदी समझ में नहीं आ रही है, इंग्लिश में बताओ। तो इंग्लिश का भी मैंने अलग से चैनल स्टार्ट कर दिया है, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाके इसी बोर्ड का रिव्यू इंग्लिश में देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।